हेलो दोस्तों, आज हम आम का अचार बनाएंगे जो कि आप सालों साल, पाँच साल, छः साल में आप इसे स्टोर करेंगे, ख़राब बिल्कुल भी नहीं होगा और एक अलग तरीके से अचार बनेगा और एकदम कम मसालों में अचार बनकर तैयार हो जाएगा। इसे ज़रूर बन, बनाइएगा। जितने ज़्यादा कम मसाले हैं उतने ज़्यादा आपको टेस्टी ये जो अचार लगेगा दोस्तों, इसे ज़रूर बनाइएगा। और ये जो रेसिपी है मेरी मम्मी की रेसिपी है, इसे ज़रूर आप ट्राई कीजिएगा, आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। इस अचार को आप रोटी चावल किसी के साथ भी खाइए, एकदम ज़्यादा टेस्टी और स्पाइसी होता है। तो सबसे पहले आम को अच्छे से धो लीजिए। धोने के बाद इसे आप इसका पानी सूखने दीजिए। जब अच्छे से सूख जाएगा तब हम इसे कट लगा लेते हैं। कट लगाने के बाद इसे धूप में आधा घंटे के लिए छोड़ दीजिए फैलाकर, या फिर आप इसे पंखे के नीचे एक घंटे छोड़ दीजिए। और उसके बाद ये आगे का प्रोसेस मैं आपको दिखा रही हूँ। तो एक घंटे मैंने इसे पंखे के नीचे छोड़ दिया था और उसके बाद ये देखिए दोस्तों, इसे एक बर्तन में ले लिया है। बर्तन भी साफ़ सुथरा सूखा होना चाहिए, हो सके तो धूप में बर्तन को भी रख दीजिए जिससे कि उसका जो एक्स्ट्रा पानी नमी है वो सूख जाए। और उसके बाद उसे आप यूज़ कीजिए अचार के सामानों में। तो अब हम इसके लिए मसाला तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने सौंफ, मेथी और सरसों, इसे हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे और उसके बाद हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो सभी का क्वांटिटी मैं यहाँ पर दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप इसका क्वांटिटी ज़रूर चेक कीजिए और इसी क्वांटिटी से आप इसे बनाइए। आपका अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और एकदम परफेक्ट बनेगा। हम ज़्यादा यहाँ पे मसाले का यूज़ नहीं करेंगे, जैसे कि कम मसालों में हमारा अचार जो है बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी बनकर तैयार हो जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर मैंने सौंफ, मेथी और सौंफ, मेथी और यहाँ पर सरसों, उसे मैं ऐसे हल्का सा रोस्ट कर रही हूँ। और बाकी हमें इसमें जैसे कई लोग धनिया, अजवाइन, जीरा क्या क्या डालते हैं दोस्तों, ये सब ज़रूरत नहीं है। सिर्फ सौंफ, मेथी और सरसों का आपको ऐसे ही ग्राइंड करके पेस्ट बना लेना है। और ये जो कराए थे उसके हल्का सा बस एक सेकेंड के लिए हम हल्का से इसे रोस्ट कर लेंगे, ज़्यादा नहीं करना है, जिससे इसमें जो नमी हो वो सूख जाए। और उसके बाद ये है सरसों की दाल, ये है इसका मेन सामान जो कि इस अचार को एक यूनिक यूनिक बना देता है और एक अलग टेस्ट भी देता है। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, एकदम मार्केट जैसे, मार्केट से भी अच्छा आपका अचार बनेगा, खाने में बहुत स्वादिष्ट लगेगा। जो अचार नहीं खाता है वो भी खाने लग जाएगा। तो इस विधि से एक बार ज़रूर बनाइएगा। तो यह है सरसों की दाल। सरसों की दाल इजली आपको पंसारी की दुकान में, सुपर मार्केट में कहीं भी इजली मिल जाता है, इसे आप वहाँ से ले सकते हैं। और उसके बाद देखिए दोस्तों, जो मैंने आम को सुखा कर थोड़ा रखा था उसमें मैं यहाँ पर डाल देती हूँ हल्दी और यहाँ पर डाल देते हैं थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर दोनों हम डाल रहे हैं। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर तीखा नहीं करता है पर कलर बहुत अच्छा लाता है। और तीखा वाले मिर्च को आप अपने अनुसार से कम ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे अगर आप स्पाइसी ज़्यादा पसंद करते हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा डाल दीजिए। अगर आपके घर में बच्चे अगर खाते हैं, स्पाइसी नहीं खाते हैं ज़्यादा तीखा, तो मिर्ची को आप कम डालिए। सिर्फ लाल मिर्च पाउडर जो है, जो कश्मीरी, उसे आप थोड़ा सा ज़्यादा डाल दीजिए, जिससे कि कलर अच्छा आएगा पर तीखा नहीं लगेगा। तो मिर्ची के क्वांटिटी को आप अपने अनुसार से कम ज़्यादा कर लेना। और यहाँ पर जो मैंने पाउडर बनाया था, यहाँ पर सौंफ, मेथी और सरसों का, वो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ।
तो इसका पाउडर हम यहाँ पर डाल दिए हैं और इसके बाद हम यहाँ पर डाल देंगे ये जो हमने सरसों जो भून के रखा, सॉरी सरसों की दाल है, इसे हमने भूना नहीं है, इसे हमें कच्चा ही डालना है। जैसे हम मार्केट से खरीद के लाए रहते सेम इसको हमको डाल देना है, इसे बिल्कुल भी हमें भूनना वगैरह नहीं है। तो ये देखिए सरसों की दाल को मैं यहाँ पे डाल दी हूँ और सभी मसाले को डालने के बाद हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। बाकी हमें कोई भी और मसाला इसमें बिल्कुल भी नहीं डालना है। तो यही जो है दोस्तों इस अचार को यूनिक बनाता है और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनाता है। इसमें ज़्यादा मसाले आपको बिल्कुल भी डालने की ज़रूरत नहीं है। ज़्यादा मसाला डालते हैं तो बाद में अचार का जो टेस्ट है थोड़ा सा कड़वा लगने लग जाता है, इसलिए मसाले कम डालिए और ऐसे ही टेस्टी बनाइए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। और ये है नमक, तो नमक की मात्रा बिल्कुल भी कम अचार में नहीं होना चाहिए। इसका मतलब ये नहीं कि ज़्यादा हो जाए और नमक ज़्यादा होने से भी टेस्ट अच्छा नहीं लगता है। तो नमक का क्वांटिटी मैं यहाँ पर दी हूँ, तो उतना नमक आपको यहाँ पर लेना है जिससे कि आपका अचार ख़राब नहीं होगा। तो नमक का मात्रा आपको ध्यान में रखना है। तो ये देखिए अब हम सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सभी मसाले हमने डाल दिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अगर आप चाहे तो ऐसे चम्मच की सहायता से कीजिए और नहीं तो आप हाथों से, सूखा हाथ, आप जब भी अचार बनाते हैं तो हाथ एकदम सूखे होने चाहिए, बिल्कुल भी नमी ना हो, बिल्कुल भी आपका हाथ गीला ना हो। तो इस बात का ध्यान रखिए अचार का काम करने के टाइम। और इसको ऐसे हाथों से भी आप इसे मिला सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर आपका हाथ अच्छे से सूखा है तो। तो गांव में ज़्यादातर ऐसे ही हाथों से एकदम मिलाया जाता है मसाले को और उसके बाद अचार तैयार किया जाता है। तो अभी आपको मसाला ज़्यादा लग रहा है, इसमें थोड़ा सा ज़्यादा लगता ही है दोस्तों तेल और ये जो सरसों है, सरसों की दाल, वो थोड़ा ज़्यादा लगता है, क्योंकि यही दो है जो अचार को एक यूनिक और बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है। तो ये देखिए इसे अब हम बना लिए हैं, अच्छे से मिक्स कर दिए हैं और इसमें हम डाल देंगे लहसुन। लहसुन को आप चाहे तो अपने अनुसार से कम ज़्यादा कर सकते हैं। लहसुन जो है इसमें थोड़ा सा ज़्यादा मैं इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि लहसुन भी जब अच्छे से मसाला जब इसमें मिक्स हो जाता है और जब लहसुन जब अच्छे से गल जाता है दोस्तों तो बहुत ही अच्छा लगता है लहसुन जो है खाने में, इसलिए मैं थोड़ा सा ज़्यादा और खड़ा खड़ा डाली हूँ। अगर आप लहसुन पसंद नहीं करते हैं तो थोड़ा सा लहसुन ज़रूर डालिए, थोड़ा सा लहसुन को उसे कूट कर डाल सकते हैं अगर आपको खड़ा खड़ा पसंद नहीं है तो। तो लहसुन जो है तो एक अच्छा टेस्ट देता है अचार को, तो लहसुन ज़रूर ऐड कीजिए अपने अचार में। और यहाँ पर अब मैं डाल रही हूँ सरसों का तेल। तो सरसों का तेल आप लोगों ने कई अचार की रेसिपी मैंने हमेशा शेयर किया है कि सरसों के तेल को हम थोड़ा सा पहले गर्म करते हैं। गर्म करने के बाद गैस को बंद कर दीजिए और जैसे हम बंद करते हैं तो वहाँ पर हम हींग और डाल देते हैं थोड़ा सा चार पाँच लौंग। तो इसे मैं डालकर इसे ठंडा कर कर रख देती हूँ और ठंडा होने के बाद ही हमको इसे डालना है। चाहे तो आप इसे रख दीजिए एक दिन के लिए और दूसरे दिन डाल सकते हैं तो भी आपका अचार अच्छा रहता है। गरम आपको नहीं डालना है, गरम होने से आपका अचार ख़राब होने का डर रहता है। तो सरसों के तेल को अच्छे से ठंडा कर कर ही आपको डालना है। और ये देखिए मैंने तेल को अच्छे से डाल दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसके बाद हम इसे ढक कर इसे रख देंगे। तो ये देखिए दोस्तों अभी आपको जो है थोड़ा सा सूखा सूखा लग रहा है। जब हम इसे नेक्स्ट डे जब चेक करेंगे तो इसमें थोड़ा सा अचार जो है अपना पानी छोड़ने लग जाएगा और थोड़ा सा इसमें रस टाइप से इसमें आ जाएगा, जो कि बहुत अच्छा दिखता है। ये देखिए तेल कैसे ऊपर आ गया है और ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा तेल डला है, पर इतना नहीं है। और ये देखिए हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और हमारा अचार अब बन गया है। इसे अब आप कोई भी सूखे या हो सके तो कांच का बर्नी या फिर कोई भी सूखे जो भी प्लास्टिक अच्छा क्वालिटी का प्लास्टिक का डिब्बा हो उसमें डालिए। उसके बाद डालने के बाद इसे हम रख देते हैं और इसे कम से कम 10-15 दिन आपको ऐसे ही रख देना है, क्योंकि जो सरसों की दाल है वो थोड़ा सा इसमें मतलब सॉफ्ट होने में टाइम लगता है। तो जब सरसों की दाल जो है अच्छे से सब सॉफ्ट हो जाता है, जब उसमें आम का जो खट्टापन है और बाकी मसाले का जो स्वाद है वो जब आ जाता है तो फिर बहुत ही अच्छा लगता है सरसों की दाल जो है अचार में। तो इसे खाने के लिए थोड़ा सा टाइम लगता है, तुरंत आप नहीं खा सकते, चाहे तो आप खा भी सकते हैं, पर थोड़ा सा सरसों की दाल है वो थोड़ा सा कड़वा लगेगा आपको। तो इसीलिए आप इसे हफ्ता पंद्रह दिन के लिए ऐसे ही बना कर रख दीजिए। और इसे आपको धूप वूप में रखने का भी कोई झंझट नहीं है, आप बस इसे ऐसे ही भर कर रख दीजिए, ख़राब नहीं होता है। बस नमक आपको अच्छे से डालना है, तो बस आपका अचार तैयार है। तो चलिए हम अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।